आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जन्मदिन 11 नवंबर देश भर में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में हाल ही में इस मौके पर डॉक्टर एपीजे कलाम फोरम की ओर से कलाम करंडक वक्तृत्व प्रतियोगिता संपन्न हुई, जिसमें विभिन्न स्कूल और महाविद्यालयों के छात्रों ने उम्दा प्रतिसाद मिला।
महान स्वतंत्रता सेनानी, बेबाक पत्रकार, निडर एवं साहसी नेता तथा प्रभावी वक्ता और आज़ाद भारत देश के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जन्मदिन देश भर में शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस मौके पर दिग्रस शहर की विद्या निकेतन इंग्लिश स्कूल में doctor APJ Abdul Kalam forum की ओर से रविवार को वक्तृत्व प्रतियोगिता का वक्ता दिग्रसचा इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें शहर तथा परिसर के विभिन्न स्कूलों और कॉलेजों के कुल 75 विद्यार्थियों ने हिस्सा लेकर मौलाना आज़ाद की जीवनी, संघर्ष और उनकी देश के लिए दी गई सेवाओं पर हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी भाषा में विचार प्रस्तुत किए। इस प्रतियोगिता में विजेताओं के लिए ट्रॉफी, प्रमाण पत्र सहित कुल साढ़े बारह हजार के नकद राशि इनाम स्वरूप रखे गए थे। इस प्रतियोगिता के पहले पुरस्कार को स्थानीय फार्मेसी कॉलेज के विद्यार्थी साद समद मियां देशमुख ने अपने नाम किया। इसी तरह विद्या निकेतन इंग्लिश स्कूल की छात्रा कुमारी अनवी आनंद जैन ने द्वितीय, वहीं अल खुर्शीद उर्दू जूनियर कॉलेज की विद्यार्थी कुमारी महक तस्लीम बेग ने तृतीय और सिंगत के प्रशांत गौतम खंदारे ने चौथा नंबर हासिल किया। इस कड़ी में बीएनबी कॉलेज की छात्रा कुमारी मुस्कान सत्तार नौरंगाबादे, मोनाबाई कन्या शाला की कुमारी वैष्णवी गजानन हेलगिर और विद्या निकेतन इंग्लिश स्कूल की छात्रा कुमारी अनवी सुदर्शन कामले ने प्रोत्साहन पर पुरस्कार अपने नाम किए। इस कार्यक्रम में उपस्थित प्रमुख अतिथियों ने भी अपने विचार व्यक्त किए और आयोजकों की सराहना भी की। इस कार्यक्रम का सूत्र संचालन आमीन चौहान ने किया, वहीं प्रास्ताविक मजहर अहमद खान ने पेश किया और सेवानिवृत्त वनपाल नूर खान पठान ने आभार प्रदर्शन किया। बहरहाल इस प्रतियोगिता को सफल बनाने के लिए डॉक्टर एपीजे कलाम फोरम के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने भरकस योगदान दिया। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।